इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Karma Ayurveda Sandy Karma Yog capsule मधुमेह से पीड़ित लोगों के लिए फायदेमंद है। मधुमेह के कारण शरीर में रक्त शर्करा का स्तर बढ़ जाता है। इसमें मौजूद नीम की पत्ती फ्लेवोनोइड्स, ट्राइटरपेनोइड्स, एंटीवायरल यौगिकों और ग्लाइकोसाइड से भरपूर होती है। ये आपके रक्त शर्करा के स्तर को प्रबंधित करने में मदद करते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो टाइप दो मधुमेह को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने में मदद करते हैं। दो, ये स्टार्च के ग्लूकोज में टूटने को कम करने में मदद करता है, जिससे रक्त में ग्लूकोज का स्तर कम होता है। तीन, ये कैप्सूल कोशिकाओं से रक्त प्रवाह में इंसुलिन उत्पादन को नियंत्रित करते हैं। चार, नीम की पत्ती फ्लेवोनोइड्स, ट्राइटरपेनॉइड, एंटीवायरल यौगिकों और ग्लाइकोसाइड से भरपूर होती है। पाँच, ये कैप्सूल शरीर में रक्त शर्करा के स्तर को प्रबंधित करने में मदद करते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।